हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम लोग ये वाले पैटर्न को देखेंगे। लास्ट वीडियो में मैंने आपको कुछ पैटर्न का क्वेश्चन कराया था, जिसमें मैंने बताया था कि इस वाले टर्म को हम लोग रो बोलते हैं और इस वाले लाइन को हम लोग कॉलम बोलते हैं, ठीक है। तो इस वाले पैटर्न को कैसे करना है, तो सबसे पहले आप देख रहे होंगे कि यहाँ पे कुछ गैप के बाद ये एक स्टार प्रिंट हो रहा है, फिर यहाँ पे कुछ गैप है तो फिर उसके बाद स्टार प्रिंट हो रहा है। तो सी में कभी भी प्रिंटिंग आपका लेफ़्ट टू राइट होगा, यानी यहाँ से प्रिंट होगा होते हुए जाएगा। जैसे यहाँ पे स्पेस प्रिंट होगा फिर दो स्टार प्रिंट होगा। तो इस तरह के प्रोग्राम को आपको कैसे करना है, तो सबसे पहले हम लोग एक ग्रिड जैसा बना देते हैं जिससे हम लोग को पता चले कि कितना यहाँ पे स्पेस है। तो मैं ये बना लेता हूँ, सारा लाइन खींच लेता हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि ये वाले स्टार प्रिंट करने से पहले यहाँ पे कितना गैप आ रहा है, एक दो तीन चार, ठीक है। फिर यहाँ वाले स्टार को प्रिंट करने से पहले कितना गैप आ रहा है, एक दो तीन, फिर यहाँ वाले पे दो। तो आप देख रहे हैं कि एक एक स्पेस घटते जा रहा है, ठीक है। तो हम लोग फर्स्ट स्पेस सबसे पहले कैसे डिटरमाइन करेंगे, तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि यहाँ पे रो कितना है। तो टोटल रो कितना है, एक दो तीन चार पाँच। तो हम उसको एन पे रख लेते हैं। तो एन का वैल्यू मान लीजिए फाइव है, यानी पाँच रो है मेरे पास। तो हम लोग जानते हैं कि इस वाले को हम लोग रो बोलते हैं और इधर वाले को हम लोग कॉलम बोलते हैं, तो जिसको हम लोग आई और जे से डिनोट कर रहे थे लास्ट वीडियो में। तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि स्टार प्रिंट करने से पहले यहाँ पे चार स्पेस प्रिंट कर रहा है, ठीक है। तो वो मेरे को पहले प्रिंट करना होगा, उसके बाद जाके ही मैं स्टार प्रिंट कर सकता हूँ। तो ये डिटरमाइन कैसे होगा, जो भी आपका रो का वैल्यू होगा, जैसे यहाँ पाँच रो है तो उससे वो हमेशा एक कम होगा। अगर यहाँ छः रो होता तो उससे एक कम होता, यानी पाँच स्पेस होता, ठीक है। तो मान लीजिए ये है, तो क्या होगा, इसका वैल्यू ये हो सकता है एन माइनस आई, क्योंकि आई का वैल्यू फर्स्ट टाइम पे क्या होगा, यहाँ पे वन होगा, क्योंकि ये फर्स्ट रो है। तो एन कितना है फाइव और आई कितना है वन, यानी फोर हो गया वैल्यू, ठीक है। जब वो सेकेंड रो पे आएगा, ठीक है, तब यहाँ पे कितना स्पेस है तीन, तो हम लोग यही करेंगे एन माइनस आई को, क्योंकि एन का वैल्यू तो फाइव है और आई का वैल्यू कितना हो जाएगा यहाँ पे टू, तो फाइव माइनस टू कितना हो गया थ्री। उसी तरह से जब ये थर्ड रो में आएगा तो यहाँ पे क्या होगा, एन माइनस आई ही होगा, तो एन माइनस आई यानी आई का वैल्यू अब थ्री हो गया और एन का वैल्यू तो फाइव था, तो ये टू हो जाएगा। उसी तरह से यहाँ का भी वैल्यू क्या हो जाएगा हमारा वन, ठीक है। उसके बाद एन माइनस आई करेंगे तो फाइव माइनस फाइव ज़ीरो, यानी कोई भी स्पेस वो प्रिंट नहीं करेगा, ठीक है। तो ये लॉजिक तो आप समझ गए कि एक तो मुझे स्पेस प्रिंट कराना है, ठीक है, और स्पेस जैसे ही प्रिंट होगा उसके बाद मेरे को स्टार प्रिंट कराना है।
तो इसका हम लोग कोड कैसे लिखेंगे? सबसे पहले तो हम लोग को जो भी नंबर ऑफ़ रोज़ है, या तो हम उसको यूज़र से इनपुट ले लेते हैं, या फिर अभी के लिए हम लोग ऐसे ही डिक्लेयर कर देते हैं। तो मैं उसे एन इक्वल टू फाइव ले लेता हूँ, ठीक है। अब क्या है, लास्ट वीडियो मैंने आपको बताया था कि आई लूप जो होता है वो सिर्फ रो को आगे बढ़ाने के लिए यूज़ करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग आई लूप लिखते हैं। तो सबसे पहले आई लूप लिखेंगे फॉर आई इक्वल टू वन, ठीक है। उसके बाद लिखेंगे I less than equal to कहाँ तक जाएगा, जितना मेरा टोटल रो है कितना है, पाँच है, और उसको मैंने किस में रखा है, एन में, तो एन ले लेते हैं यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद आई प्लस प्लस, ये मेरा लास्ट प्रोग्राम में भी मैंने आपको बताया था कि हम लोग आई लूप सिर्फ रो को आगे बढ़ाने के लिए लेते हैं। अच्छा, अब हम लोग जब रो को आगे बढ़ा रहे हैं तो हमारे पास क्या-क्या चैलेंजेस आ रहा है। सबसे पहला चैलेंज है कि जब जैसे ही फर्स्ट रो में है, यानी कि जैसे ही आई का वैल्यू वन है, तो मुझे सबसे पहले ये चार को स्पेस प्रिंट कराना होगा। और तो चार को स्पेस प्रिंट कराने के लिए हम लोग क्या करते हैं, एक लूप ले लेते हैं, ठीक है। फॉर स्पेस दे देते हैं उसका नाम, स्पेस इक्वल टू वन और space less than equal to कहाँ तक होगा, अभी हमने ये लॉजिक देखा था एन माइनस आई वाला, तो एन माइनस आई, ठीक है, और स्पेस प्लस प्लस, ये हो गया, ठीक है। अब हम लोग को यहाँ प्रिंट क्या करना है वो भी हम लोग देखते हैं। अभी के लिए ऐसे लिखते हैं और ये बंद कर देते हैं। तो जब आई का वैल्यू वन होगा तो ये एन माइनस आई का वैल्यू क्या होगा, फोर होगा। तो यानी ये लूप कितनी बार चलेगा, वन से लेके फोर तक, यानी चार बार चलेगा। तो चार बार चलेगा तो चार स्पेस प्रिंट करना चाहिए। तो हम लोग ये काम करेंगे, इस यहाँ पे डबल कोट्स लेंगे और बीच में एक स्पेस छोड़ेंगे और ऐसे डबल कोट्स को क्लोज कर देंगे, ठीक है। तो ये मेरा क्या करेगा, चार स्पेस प्रिंट कर देगा, ठीक है। उसके बाद जब ये चार स्पेस प्रिंट कर चुका होगा उसके बाद हमको क्या चाहिए, स्टार का प्रिंटिंग चाहिए, ठीक है। स्टार का प्रिंटिंग के लिए हम लोग क्या करेंगे, जैसे ही ये लूप इसके बाहर आएगा तो हम लोग एक जे लूप ले लेते हैं जिसका वैल्यू वन ले लेते हैं, और J less than equal to कहाँ तक चलाते हैं, आई तक। आई किस लिए, क्योंकि जब आई का वैल्यू वन रहेगा तो ये लूप एक बार चलेगा, जब आई का वैल्यू टू रहेगा तो ये दो बार होगा प्रिंटिंग, इसलिए हम लोग आई के लिए यूज़ करते हैं। मैंने लास्ट वीडियो में भी इस कंसेप्ट को बताया था। तो जे प्लस प्लस, ठीक है। अब यहाँ पे मुझे क्या प्रिंट करना है, जब मैंने चार स्पेस प्रिंट कर लिया उसके बाद मुझे एक स्टार प्रिंट करना है। तो मैं सिंपली क्या करूँगा, प्रिंट एफ लिखूँगा और यहाँ डबल कोट्स के अंदर मैं एक स्टार प्रिंट कर दूँगा और एक क्लोज कर दूँगा। तो फर्स्ट टाइम पे कितना स्टार प्रिंट होगा मेरा, जे इक्वल टू वन है और J less than equal to I है, आई का वैल्यू भी वन रहेगा, तो यानी एक ही स्टार प्रिंट होगा मेरा यहाँ पे, ठीक है। अब क्या होता है कि जब ये स्टार प्रिंट कर चुका होगा उसके बाद मुझे नेक्स्ट लाइन में भी तो आना है। तो नेक्स्ट लाइन में आने के लिए हम लोग क्या लिखते थे, प्रिंटफ स्लैश एन। ये स्लैश एन क्या करेगा, मुझे नेक्स्ट लाइन में लेके आएगा, ठीक है। ये नेक्स्ट लाइन में मान लीजिए आ गया। अब ये लूप यहाँ से कहाँ जाएगा, ये यहाँ से जाएगा इसके पास, ठीक है। अब ये आई प्लस प्लस करेगा, तो आई का वैल्यू अब कितना हो जाएगा, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, आई का वैल्यू अब कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा, टू हो गया। तो टू, जब आई का वैल्यू टू होगा फिर ये कंडीशन चेक करेगा, two less than equal to n, तो ट्रू है, दो तो पाँच से छोटा है। उसके बाद ये इसके अंदर आएगा, यहाँ से क्या होगा, स्पेस का वैल्यू वन होगा और space less than equal to n minus i, तो एन माइनस आई करेगा तो कितना होगा, थ्री हो जाएगा, क्योंकि आई का वैल्यू टू है, ठीक है, थ्री होगा और स्पेस प्लस प्लस, तो यानी ये लूप तीन बार चलेगा। अगर फ्रेंड्स आपने फॉर लूप का कंसेप्ट नहीं देखा है कि ये लूप कैसे चलता है, तो मैं आपको रेकमेंड करूँगा कि आप फॉर लूप वाला वीडियो ज़रूर देख लीजिए, अगर आपको फॉर लूप का वर्किंग नहीं पता है कैसे होता है तो, ठीक है। तो यहाँ पे ये स्पेस कितनी बार चलेगा, तीन बार चलेगा, तो मेरा तीन स्पेस प्रिंट होगा यहाँ पे, वन टू थ्री करके। जैसे ये तीन स्पेस खत्म हो जाएगा तो ये लूप के बाहर आ जाएगा, फिर जे इक्वल टू वन होगा, j less than equal to i होगा। अब आई का वैल्यू कितना था, टू था, यानी ये वन से लेके दो बार चलेगा जे लूप, तो दो बार चलेगा तो ये दो स्टार प्रिंट करेगा, ठीक है। फिर दो स्टार प्रिंट करने के बाद जब ये कंडीशन फॉल्स होगा तो ये बाहर आ जाएगा, फिर से लाइन चेंज करेगा, फिर ये ऊपर जाएगा और अब आई का वैल्यू कितना हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। थ्री हो जाएगा तो क्या होगा, ये कंडीशन ट्रू होगा, ट्रू होगा इसके पास आएगा, तो यहाँ पे एन माइनस आई, यानी एन माइनस आई क्या हो जाएगा, अब ये टू हो जाएगा, ठीक है। तो ये दो स्पेस प्रिंट करेगा, दो स्पेस प्रिंट करने के बाद ये बाहर आएगा जे के पास, j equal to one, j less than equal to i, j का वैल्यू कितना, आई का वैल्यू कितना है, थ्री है, यानी तीन स्टार प्रिंट होगा क्योंकि जे लूप तीन बार चलेगा। तो इसके बाद फिर ये लाइन चेंज करेगा, तो इसी तरह से ये चार, चौथा, फिर उसके बाद पांचवा प्रिंटिंग होते जाएगा, ठीक है। तो इस तरह के प्रोग्राम को आपको इसी सिंपल वे में करना है। तो चलिए अब हम लोग देखते हैं इसको कोड रन करके कि कैसे हमारा प्रोग्राम सही से रन कर रहा है कि नहीं।
तो उसी कोड को मैंने यहाँ पे लिख लिया है फ्रेंड्स, तो मैं इसे थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ। जैसे कि यहाँ पे मैंने सारे वेरिएबल को इनिशियलाइज़ कर लिया है, जैसे कि यहाँ पे मैंने ले लिया आई, जे, स्पेस और एन इक्वल टू फाइव, जो कि नंबर ऑफ़ रोज़ के लिए मैंने लिया है, कितना रोज़ हम लोग को रखना है। तो ये पाँच रोज़ लिया है। तो यहाँ पे मैंने वही आई लूप चलाया है वन से लेके एन तक, फिर स्पेस का लूप चलाया है एन माइनस आई तक और स्पेस प्रिंट किया है, फिर जे लूप चलाया है स्टार प्रिंट करने के लिए, उसके बाद मैंने यहाँ पे लाइन चेंज किया है। तो चलिए इसको रन करके देखते हैं कि हमारा आउटपुट क्या आ रहा है।
तो देखिए हमारा ये वाला पैटर्न प्रिंट हो रहा है, जैसा हमने देखा था। तो अगर आप चाहते हैं कि ये पाँच से ज़्यादा रो तक प्रिंट हो तो आप सिंपली क्या करिएगा, आप सिंपली यहाँ एन का वैल्यू चेंज कर दीजिएगा। जैसे मान लीजिए एन का वैल्यू मैं टेन कर देता हूँ, तो अब क्या होगा, ये टेन रो तक मेरा स्टार प्रिंटिंग होगा। ठीक है, फिर भी रन करके हम लोग देखते हैं। तो देखिए ये दस रो तक मेरा प्रिंटिंग हो रहा है। ठीक है फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, कमेंट करिएगा और कमेंट में मुझे बताइएगा अगर आपकी कोई डाउट हो या क्वेरी हो तो। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।